नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar, आप देख रहे हैं comics pitara चैनल को। दोस्तों हम लोग comics पढ़ रहे थे बांके लीला, जो कि बांकेलाल की comics है। इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस comics को 20 पेज तक कवर कर लिया था। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। रामलीला में मैं कौन सा पात्र निभाऊंगा? अपना डील डोल देखकर आप स्वयं ही समझ जाएं महाराज, गणेश भगवान का ठीक रहेगा। क्षमा करें महाराज, आपका अनुमान सर्वथा गलत है। आपको रावण का पात्र निभाना होगा। <laughs> र-, र-, रावण का? और मैं क्या बनूंगी? <laughs> आप देवी सीता महारानी जी। <laughs> सेनापति वीर हनुमान बनेगा, प्रधान मंत्री बनेगा लक्ष्मण। इसी तरह बाकी सब लोग भी कुछ कुछ बनेंगे महाराज। मैंने प्रधान मंत्री को सारी व्यवस्था करने का आदेश दे दिया है। रामलीला का आयोजन आज से ही होगा। आज से ही? इतनी जल्दी भी क्या है, दशहरा आने में तो अभी कई माह बाकी है। मैं भगवान शंकर की भविष्यवाणी को अनसुना नहीं कर सकता महाराज। अगर आप रावण का पात्र नहीं करना चाहते तो मैं कोई दूसरा व्यक्ति ढूंढ लूंगा, किंतु रामलीला का मंचन तो आज से ही आरंभ होगा। दशहरे तक तो मैं तुझे मारकर विशालगढ़ का राजा बन भी चुका होऊंगा मोटे। <laughs> और राजा विक्रम सिंह के मना करने का तो प्रश्न ही नहीं उठता था। प्रधान मंत्री ने तुरंत ही सारी व्यवस्था कर दी। इस प्रकार आरंभ हुई एक ऐसी रामलीला जिसमें बांकेलाल की विजय पक्की थी। बांकेलाल, ये क्या, भगवान श्री राम के जन्म की लीला तो रची नहीं, ना ही वनवास हुआ, ना धनुष टूटा, ना कैकेयी संव-, ना कैकेयी संवाद हुआ, ना राम, ना राम ने सबरी के बेर खाए। तुम सीधे सीता हरण की लीला का मंचन क्यों कर रहे हो? मुझे शंकर भगवान से ऐसा ही आदेश प्राप्त हुआ है महाराज। प्रधान मंत्री, मेरा मतलब लक्ष्मण, क्या तुम तैयार हो? हाँ बांकेलाल, लक्ष्मण का पात्र अभिनीत करने हाँ बांकेलाल, लक्ष्मण का पात्र अभिनीत कर करके मेरा जन्म भी धन्य हो गया, अन्यथा मैं सारी उम्र प्रबंध ही करता रहता। <laughs> इस नाटक के मंचन में कौन क्या बनेगा ये मैंने सबको बता दिया है। जिसकी जहां पर जब आवश्यकता होगी वो वहां प्रस्तुत हो जाएगा। तो पर्दा उठने वाला है, नाटक शुरू होने वाला है। कोई हंसने वाला है तो कोई रोने वाला है, यानी मैं हंसने वाला हूं और मोटे तो रोने वाला है। <laughs> बोलो भगवान श्री राम की जय। पर्दा उठ गया। आहा, सुनहरी हिरन, हे स्वामी मुझे वो सुंदर हिरन चाहिए। हे लक्ष्मण, मैं सुनहरी हिरन लेने जाता हूँ, तो मैं सीता की सुरक्षा के लिए छोड़ जाता हूँ। आप माता सीता की सुरक्षा के लिए तनिक भी चिंतित ना हो भैया राम।
मैं यहाँ रामलीला देखने नहीं आया। <laughs> मैं जिसका, मैं जिस बात का पता लगाने आया था वो मुझे पता लग चुकी है। दानव अतिशीघ्र वन में पहुंचा। दानवराज खाकसार, दानवराज खाकसार। <laughs> क्या खबर लाया है चिपाकू? खबर एकदम पक्की है खाकसार, राजा विक्रम सिंह नाटक का मंचन कर रहा है। शिवलिंग के पत्थर से मैंने त्रिशूल भी बना लिया है। क्योंकि मुझे विक्रम सिंह के सामने पहुंचते ही राजा को त्रिशूल मारना है, इसलिए मुझे उसकी सही स्थिति का पता होना बहुत आवश्यक है, जो कि मैंने आपको बता दी है। अब राजा को मेरे हाथों मरने से और मुझे अमर होने से कोई नहीं रोक सकता, किंतु खाकसार अगर खाने की नौबत आई तो आपको अकेले ही खाने होंगे। फिक्र मत कर, उसकी नौबत नहीं आएगी। अमरता प्राप्त होते ही फिर मेरा दूसरा अभियान भी शुरू हो जाएगा, यानी तीनों लोकों पर आक्रमण करके उन्हें अपने अधीन करने का, और इस अभियान का सेनापति मैं तुझे ही बनाऊंगा। मगर इस अभियान का सेनापति स्वयं बांकेलाल था। आ सीते! लक्ष्मण, ये स्वर तो स्वामी श्री राम का है, वे अवश्य ही किसी संकट में फंस चुके हैं। भैया श्री राम पर कभी संकट आ ही नहीं सकता, आप निश्चिंत रहें। आ सीते! हे लक्ष्मण, मुझे किसी अनिष्ट की आशंका हो रही है, तुम अतिशीघ्र जाओ। ठीक है, मैं जाता हूँ, किंतु राम भैया मुझे आपकी सुरक्षा के लिए छोड़ गए हैं। कृपया आप इस लक्ष्मण रेखा को पार ना करें, कोई भी संकट इस रेखा को पार कर आप तक नहीं पहुंच सकता। ठीक है, किंतु तुम अतिशीघ्र जाओ। लक्ष्मण, लक्ष्मण, मैं आता हूं। वो तुम्हें पुकार रहे हैं, भाग कर जाओ लक्ष्मण। <laughs> वो सुनहरी हिरन मायावी मारीच था, जिसके माया जाल में फंसकर राम और लक्ष्मण सीता को अकेली छोड़कर दूर जा चुके हैं। अरे ओह, मैंने तो ध्यान ही नहीं दिया कि रावण का पात्र निभाते निभाते मैं नाटक के मंच से निकलकर त्रेता युग में आ चुका हूँ। अन्य सभी पात्र भी इस युग में आ चुके होंगे और वहाँ विशालगढ़ में नाटक के मंच पर हमारे अक्स छूट छूट चुके होंगे। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे एक दिन रावण भी बनना होगा। स्वर्णलता, मेरा मतलब सीता बनी स्वर्णलता का हरण करने के लिए अब मुझे साधु वेश बनाना होगा, मगर साधु के वेश का सामान तो मेरे पास है ही नहीं, मैं साधु कैसे बनूंगा? ऐसा सोचते ही रावण बने विक्रम सिंह साधु वेश में परिवर्तित हो गए। ओह, ये क्या, मैं तो साधु भी बन गया, समझ गया।
रावण एक मायावी व्यक्ति था, उसके सभी गुण मुझमें भी आ गए हैं, इसलिए इच्छा करते ही मैं अपने आप साधु बन गया, किंतु इसके साथ ही मैं विक्रमसिंह वाले व्यक्तित्व को भी नहीं भूला हूँ। और अब मेरे कदम स्वतः ही सीता का हरण करने के लिए उसकी ओर उठ रहे हैं। <laughs> हे देवी, भिक्षाम दे। ओह साधु जी महाराज, खाली हाथ ना जाने दूंगी। सीता भिक्षा ले आई। भिक्षा स्वीकार करे साधु जी महाराज। क्षमा करे देवी, मैं बंधी हुई भिक्षा स्वीकार नहीं करता। भिक्षा देनी है तो इस रेखा के बाहर आकर दो। तो फिर ठीक है, बाहर आकर भिक्षा देने में भी मेरे पिताश्री का क्या जाता है। फिर <laughs> तूने लक्ष्मण रेखा को पार करने की भूल कर दी सीता, अब तुझे उठा ले जाएगा रावण। हे स्वामी श्री राम बचाइए। फिर जब राम बना बाकेलाल लक्ष्मण के साथ वहां पहुंचा तो फलों की थाली गिरी पड़ी है। लक्ष्मण, अवश्य ही यहाँ कोई अनर्थ हुआ है। हमें पता है कि वो हिरन मारीच रावण ने ही भेजा था। सीता माता को रावण उठा ले गया है। ओह हाँ, वो मारा। जिस दिन की मुझे प्रतीक्षा थी वो दिन आने वाला है। अब होगा राम रावण युद्ध, जिसमें राम यानी बाकेलाल के हाथों होगा मोटे, जिसमें राम राम यानी बाकेलाल के हाथों होगा मोटे विक्रम उर्फ रावण का वध। <laughs> मुच्छड़ इस बार कतई नहीं बचेगा। राम लक्ष्मण राम लक्ष्मण सीता की खोज में निकल पड़े। तभी हे राम, जटायु, सीता माता को रावण वायु मार्ग से लंका ले गया है। मोटा चाहे कहीं भी क्यों ना चला जाए, परंतु मेरे हाथों से बचेगा नहीं। <laughs> तभी जय श्री राम, मैं सेनापति पवन पुत्र हनुमान हूँ। सेनापति, तुम विशालगढ़ के हो, यहाँ केवल वीर हनुमान हो। आपने सही कहा, दुष्ट रावण का संहार करने में सहायता के लिए मैं और मेरी पूरी बानर सेना आपके साथ है। तो फिर जाओ, सीता का पता लगाकर मेरी मुद्रिका उसे दो। मेरा यह संदेश भी दो कि मैं अतिशीघ्र रावण को मारकर उसे वापस विशालगढ़ ले जाऊं। विशालगढ़ नहीं, हे राम, अयोध्या कहे, मैं जाता हूँ। बोलो सियापति रामचंद्र की जय। <laughs> सब कुछ ठीक ठाक हो रहा है। बस प्रिय हनुमान सीता के बस प्रिय हनुमान सीता के कोई खोज खबर ले आए तो हम लंका पर चढ़ाई कर देंगे। अरे हनुमान, क्या हुआ? तुम गए तो थे वायु मार्ग से, किंतु लौट रहे हो जल मार्ग से, और वो भी इतने शीघ्र। <laughs> छपाक छपाक। क्षमा करे श्री राम, शायद मैं छलांग पूरी ताकत से नहीं लगा पाया, इसलिए बीच में ही गिर गया और विशालकाय सार्केस मछली मेरे पीछे पड़ गई है।
देखते ही देखते वो विशालकाय सार्केस मछली अपने भयावह रूप के साथ समुद्र के बाहर निकल आई। <laughs> मैं सार्केस नहीं हूँ, मैं हूँ समुद्री मार्केस दैत्य। अब तुम में से कोई भी नहीं बचेगा। बाप रे, मार्केस जैसे दैत्य का तो रामायण में कहीं भी उल्लेख नहीं है। उल्लेख तो बांकेलाल के राम बनने का, सेनापति के हनुमान, मेरे लक्ष्मण और महाराज के रावण बनने का भी नहीं है। मार्केस दैत्य हमारी ओर चला आ रहा है। भैया राम, जल्दी से अपना धनुष बाण संभालें। प्रिय हनुमान, तुम्हारी लंबी पूंछ किस काम आएगी? इसे जल्दी से पूंछ में जकड़ लो। किंतु अगर इसने मेरी पूंछ उखाड़ दी तो? हनुमान हनुमान बना पात्र निभा रहे सेनापति का डर स्वाभाविक था, लेकिन फिर भी मैं आपकी आज्ञा नहीं टाल सकता श्री राम। मैं इस दुष्ट को अपने पूंछ में लपेटकर पूंछ को कुशलतापूर्वक चहु और घुमाकर साए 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 दुष्टनाथ मार्केस को सात समुंदर पार उछाल फेंकता हूँ। प्रिय हनुमान, इसका चिकना शरीर तो कब का मछली की तरह फिसलकर तुम्हारी पूंछ की कैसे स्वतंत्र हो चुका है। होना पता क्यों होगा, क्योंकि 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 ये तो अपना मुंह हमें अपना आहार बनाने के लिए नरक के विशाल द्वार की तरह खोल चुका है। भैया राम, धनुष बाण संभालते क्यों नहीं, आक्रमण करते क्यों नहीं, इसका वध करते क्यों नहीं? <laughs> तुम सबको एक साथ निगल लूंगा। <laughs> आक्रमण। साय साय साय। दोनों ने ताबड़तोड़ इतने तीर बरसाए कि दैत्य मार्केस का मुंह तीरों से भर गया। मगर ये क्या, उन तेरा क्यों होगा? बांकेलाल श्री राम की अद्भुत ईश्वरीय शक्ति का प्रयोग क्यों नहीं करता? गड़ब, शस्त्र तो तेरा, शस्त्र तो मेरा भोजन है। <laughs> अरे ये तो सभी बाण भोजन के निवाले के समान निगल गया। प्रिय हनुमान, तो, तो तुम्हारी गद्दा कहाँ है? ओह प्रभु, आपने अच्छा याद दिलाया। मैं अभी इस दुष्ट मैं अभी गद्दा से इस दुष्ट का काम तमाम करता हूँ। हनुमान ने अपनी गद्दा का आह्वान किया तो गद्दा हाथ में प्रकट हो गई। जय श्री राम। दुष्ट, अब तू नहीं बचेगा। धाड़। फूल मुझे मारा है गद्दा के रूप में। <laughs> फूल नहीं, ये तो धूल के कण से भी हल्का है। <laughs> दुश्मन मेरे, मुझसे पीटना, ये घूसा तुम्हारे काबिल है। धाड़। आ। अब तुम सभी मेरे हाथों एक एक करके पहले पीटोगे फिर मरोगे। भैया राम, अब क्या करें? इसका वध किए बिना मेरा लंका पहुंचना असंभव है, और अगर मैं वहां ना पहुंचा तो मोटे का वध कैसे करूंगा?
मगर क्या करूँ, इस मार्केस को मारूं तो मारूं कैसे? <laughs> राम भैया, आ मार्केस, ओह, इसे समाप्त करने का एक उपाय सूझा है, किंतु अगर ये इस उपाय से नहीं मरा तो फिर ना जाने क्या होगा। अब मुझे एक बाल की आवश्यकता है। इससे पहले कि मार्केस कोई अनर्थ कर पाता, दुष्ट शैतान, अब तेरा अंत निश्चित है। बांकेलाल ने हाथ में थमा बाल मार्केस पर दे मारा। धाड़, आ! बाल का प्रहार मार्केस पर ऐसे हुआ मानो उस पर पर्वत फेंक मारा है। आ, छपाक, हो ना पादा क्यों वो मारा। <laughs> जय श्री राम। जो दोस्त इतने तीर एवं गद्दा के प्रहारों से भी नहीं मरा, उसका अंत आपने किस प्रकार से किया? केवल एक बाल से। केवल एक बाल से? हाँ, जब मैंने जल दैत्य मार्केस के नाम पर विचार किया तो मुझे कुछ शंका हुई। अपनी शंका का समाधान करने के लिए मैंने एक बाल तोड़कर दैत्य पर खींच मारा। मेरी शंका सत्य साबित हुई। मार्केस केस की मार से मारा गया। ओह, मार्केस अर्थात मार्केस, और अब आपने उसे केस मारकर मार गिराया। किंतु अब प्रश्न ये उठता है कि हम इस सागर को पार करके लंका कैसे जाएंगे, जहां दुष्ट मुच्छड़ मेरा मतलब रावण सीता का हरण करके ले गया है। क्यों ना हम सागर पर पुल बांधे? विचार तो अति उत्तम है। पत्थरों पर श्री राम श्री राम का नाम लिखकर उन्हें सागर में उतारा तो वो तैरने लगे। श्री राम के नाम की शक्ति से पत्थर जल में तैरने लगे। वाह, राह तैयार हो गई। <laughs> अब हम इस पुल को सरलता से पार कर देंगे। किंतु ओफ, हम डूब रहे हैं। जल्दी से सागर से बाहर निकलो। समुद्र से बाहर आने पर ये पत्थर तो गत्ते के हैं, इसमें मेरा क्या कसूर। रामलीला के मंच के लिए गत्तों के पत्थर का रामलीला के मंचन के लिए गत्तों को पत्थरों का रूप दिया गया था। इस कहानी को यही खत्म करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट थ्री में। तो मिलते हैं इसके तीसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और जहां इस वीडियो की जरूरत हो वहां इसको शेयर जरूर कर देना। Thanks for watching my videos. तो मिलते हैं आपसे इसके तीसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय।